It's kind of a funny story एक बच्चे क्रेग की कहानी है, जो अपने मसलों से भागने के लिए सिर्फ़ सुसाइड का रास्ता चुनता है। वो बहुत शदीद किस्म की मेंटल डिप्रेशन से गुजर रहा होता है और उसे हर चीज़ बुरी लगती है, जिस वजह से वो अपने आप को एक मेंटल हॉस्पिटल में पाँच दिनों के लिए जमा करवा लेता है ताकि उसका अच्छे से इलाज हो सके। इन पाँच दिनों में वो बॉबी से मिलता है, जिससे उसकी अच्छी दोस्ती हो जाती है और नोएल से मिलता है, जिसको वो पसंद करने लग जाता है। आइए देखते हैं कि इन पाँच दिनों में उसके साथ इस मेंटल हॉस्पिटल में ऐसा क्या होता है जिससे उसकी आदतों में बदलाव आता है। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि क्रेग एक ब्रिज पे साइकिलिंग करता हुआ जा रहा होता है। एक टावर के पास पहुंचकर वो अपनी साइकिल रोकता है और ऊपर चढ़ जाता है। वो यहाँ अपनी जान लेने आया होता है क्योंकि वो अपने मसलों से भाग रहा होता है। टावर पे चढ़ते ही उसे अपनी मॉम लिन की आवाज़ आती है। पीछे पलटकर वो देखता है कि उसकी मॉम लिन, उसकी छोटी बहन एलिसा और उसके डैड जॉर्ज खड़े होते हैं, जो उससे पूछते हैं कि अगर वो अपनी जान दे रहा है तो उसकी बाइक का क्या होगा। क्रेग उनको कहता है कि उसने ये सब नहीं सोचा। इस पे उसकी मॉम उसे कहती है कि यही तो तुम्हारा मसला है कि तुम कुछ सोच के नहीं करते। और उसके डैड कहते हैं कि ये सब करने से पहले उसे एक बार एलिसा का सोचना चाहिए था कि उसके ऊपर इस सब का क्या असर होगा। तभी एक तेज लाइट आती है और क्रेग पानी में गिर जाता है। पहले तो क्रेग सिर्फ़ इस किस्म के ख्वाब देखता था जिसमें उसके मरने पे उसकी आँख खुल जाती थी, मगर इस बार वाकई उसने अपनी जान लेने की कोशिश की होती है, मगर उसकी जान बच जाती है। क्रेग ये रियलाइज़ करता है कि उसे ये सब नहीं करना चाहिए और अब उसे किसी डॉक्टर की मदद लेनी चाहिए, इससे पहले कि वो वाकई कोई और बेवकूफाना काम कर बैठे। क्रेग एक हॉस्पिटल जाता है और रिसेप्शन पे बताता है कि मैं अपने आप को मारना चाहता हूँ। इस पे नर्स उसे वेटिंग में बैठने का कहती है जब तक डॉक्टर नहीं आ जाता। यहीं पे उसकी मुलाकात होती है बॉबी से। बॉबी डॉक्टर के गेटअप में आकर उसके साथ बैठ जाता है और उससे पूछता है कि वो सुबह के पाँच बजे संडे के दिन इधर क्या कर रहा है। क्रेग उसे बताता है कि मैं अपने आप को मारने की कोशिश कर चुका हूँ और अपनी डिप्रेशन को खत्म करने के लिए मदद चाहता हूँ। बॉबी उससे पूछता है कि तुम्हें किस चीज़ का डिप्रेशन है, तो क्रेग उसे बताता है कि मुझे समर स्कूल की एप्लीकेशन की टेंशन है और मैं एक लड़की को पसंद करता हूँ। वहीं बॉबी उसकी बात काट देता है। बॉबी उसे अजीब बातें करता है, जिस पे क्रेग उससे बोलता है कि तुम डॉक्टर नहीं लगते। तभी बॉबी उससे कहता है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम्हारे साथ जो भी मसला है वो हल हो जाए और वहाँ से उठकर चला जाता है। क्रेग को डॉक्टर अपने पास बुलाता है और उससे पूछता है कि उसे किस चीज का डिप्रेशन है या क्या चीज है जो उसे डिस्टर्ब करती है। क्रेग अपने दिल में तो बहुत सारी चीजें सोचता है, जिससे कि कोई अगर उसे कोई ऐसा सवाल कर ले जो उसे परेशान कर दे तो उसे वॉमिट आ जाती है, या जैसे उसको अपने बेस्ट फ्रेंड की गर्लफ्रेंड बहुत पसंद है मगर वो कुछ नहीं कर सकता, जैसे उसको समर स्कूल में एडमिशन की टेंशन है और बहुत कुछ।
ये सब सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि क्रेग का कोई मसला ऐसा नहीं है कि उसे डिप्रेशन होने लगे। डॉक्टर भी उसे यही कहते हैं कि उसका कोई मसला ऐसा नहीं लग रहा है जिस पे वो उसे एडमिट करें, मगर क्रेग जिद करता है और डॉक्टर को बातों में लगाकर उन्हें किसी तरह अपने आप को एडमिट करवाने पे मना लेता है। क्रेग तभी स्मिटी के साथ साइकियाट्री वार्ड में चला जाता है और वहाँ से उसे उसका सामान ले लिया जाता है और उसे बताया जाता है कि बच्चों के वार्ड की रेनोवेशन हो रही है, इस वजह से सब बच्चों को बड़े लोगों के वार्ड में ही रखा जा रहा है। स्मिटी क्रेग को उसकी डॉक्टर डॉक्टर मिनर्वा से मिलवाता है। क्रेग को वहाँ से स्मिटी बॉबी के पास ले जाया जाता था ताकि बॉबी उसे पूरे मेंटल वार्ड का टूर दे सके। क्रेग उसे देखकर हैरान होता है और उससे पूछता है कि तुम अगर यहाँ पेशेंट हो तो तुम सुबह डॉक्टर बन के क्यों आए थे। बॉबी उसे ये सब इग्नोर करने को कहता है। बॉबी उसे टूर करवा रहा होता है कि तभी क्रेग की नजर नोएल पे पड़ती है। बॉबी क्रेग को बताता है कि ये भी एक पेशेंट है। क्रेग बॉबी से पूछता है कि तुम यहाँ पे क्यों हो। बॉबी चुप हो जाता है और फिर उसको स्मिटी के पास छोड़ देता है ताकि स्मिटी क्रेग को उसका कमरा दिखा दे। स्मिटी क्रेग को उसके रूम में ले जाता है। उसके रूममेट का नाम मुक्तदा होता है। स्मिटी उससे बताता है कि ये कभी भी अपने रूम से बाहर नहीं आता और बस बेड पे ही रहता है। स्मिटी क्रेग से कहता है कि तुम देख लो कमरा, फिर पाँच मिनट तक लंच टाइम हो जाएगा तो तुम आ जाना। क्रेग अपने रूममेट के साथ बात करने की कोशिश करता है मगर वो ज्यादा बात नहीं करता उससे। उसकी अजीब अजीब चीजें और हरकतें देखकर क्रेग वहाँ से डर के भाग जाता है। तभी क्रेग को अपनी डॉक्टर मिल जाती है और वो उनको कहता है कि वो यहाँ नहीं रह सकता। डॉक्टर मिनर्वा उससे कहती है कि तुम्हारे बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि तुम सुसाइडल हो, तो हम तुम्हें यहाँ पाँच दिन रखकर ऑब्जर्व करेंगे। तुम्हारा एटीट्यूड सही रहा तो हम तुम्हें जाने देंगे। क्रेग उनको कहता है कि मैं ठीक हूँ, आप मुझे बस कोई दवाई दे दें जिससे मैं ठीक हो जाऊँ, मगर डॉक्टर मिनर्वा उसकी नहीं सुनती। क्रेग उनसे कहता है कि मैं अपनी मॉम से मिलना चाहूंगा। तभी डॉक्टर मिनर्वा उसको बताती है कि मैं तुम्हारी मॉम से बात कर चुकी हूँ और वो तुमसे मिलने के लिए काफी बेताब हैं। डॉक्टर मिनर्वा वहाँ से चली जाती है और तभी वहाँ पे लिन, जॉर्ज और एलिसा आ जाते हैं। लिन उसको गले लगाती है। क्रेग हमें बताता है कि उसके डैड हर वक्त काम करते रहते हैं, उसकी मॉम थोड़े कमजोर दिल की है और उसकी बहन बहुत ज्यादा जीनियस है। क्रेग अपनी मॉम से कहता है कि वो यहाँ नहीं रहना चाहता, मगर लिन उससे कहती है कि तुम्हारे लिए यही सही है, हम लोग घर पे शायद तुम्हारी इतनी हेल्प ना कर सकें जितना ये डॉक्टर्स यहाँ तुम्हें हेल्प कर सकते हैं। लिन क्रेग को उसका सामान देती है और वो वहाँ से चले जाते हैं। क्रेग लंच रूम में जाता है जहाँ उसे नोएल नजर आती है। नोएल वहाँ अपने दो फ्रेंड्स के साथ बैठकर बातें कर रही होती है। साथ वाली टेबल पर ही बॉबी बैठा होता है और वो क्रेग को अपने पास बुला लेता है। बॉबी उससे अपने दो दोस्तों से मिलवाता है जिनके नाम जॉनी और हम्बल होते हैं। हम्बल क्रेग से पूछता है कि क्या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, तो बॉबी कहता है कि वो कोशिश में है। तभी जॉनी कहता है कि नोएल भी है तुम्हारी उम्र की, तुम चाहो तो उससे बात कर सकते हो।
डॉक्टर मिनर्वा क्रेग को अपने ऑफिस बुलाती हैं और उससे बात करती हैं कि उसे किस बात से परेशानी और डिप्रेशन होता है। क्रेग अपने दिल में तो बहुत सी चीजें सोचता है, जैसे कि अगर उसका स्कूल में एडमिशन ना हुआ तो उसको अच्छे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा, कॉलेज में एडमिशन ना मिला तो नौकरी नहीं मिलेगी, नौकरी ना मिली तो कोई अच्छी लड़की नहीं मिलेगी, ना घर और ना ही पैसा। इस वजह से जरूरी है कि उसे ये समर स्कूल में एडमिशन लेना है। वो डॉक्टर मिनर्वा को बस ये कहता है कि मैं अपने समर स्कूल की एप्लीकेशन नहीं फिल कर पा रहा। डॉक्टर मिनर्वा इस चीज की वजह पूछती हैं तो क्रेग उन्हें कहता है कि बस फोकस नहीं है, एंग्शियस हो जाता हूँ। डॉक्टर मिनर्वा उससे कहती हैं कि हम कल से एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे, फिर देखते हैं कि क्या होता है। क्रेग उनसे पूछता है कि क्या वो घर जा सकता है अगर सब सही रहा तो। डॉक्टर मिनर्वा उससे कहती हैं कि पाँच दिन से पहले वो कहीं नहीं जा सकता। अगले दिन नाश्ते पे बॉबी का मूड कुछ सही नहीं होता। क्रेग अपना नाश्ता लेकर जब टेबल पे आता है तो हम्बल उससे उसका बरीटो मांगता है और क्रेग उसको दे देता है। बॉबी को गुस्सा चढ़ता है और वो हम्बल से उसका बरीटो लेकर क्रेग को दे देता है। क्रेग उससे कहता है कि वो भूखा नहीं है तो हम्बल ये खा सकता है। बॉबी ये सुनकर नाराज होकर चला जाता है। स्मिटी इस सब के बारे में डॉक्टर मिनर्वा को बता देता है। सेशन के दौरान डॉक्टर मिनर्वा इस वाकये का जिक्र करती हैं तो जॉनी उन्हें बताता है कि हुआ क्या था। सब कहते हैं कि बॉबी ने खाना इसलिए नहीं खाया और उसका मूड खराब इसीलिए है क्योंकि वो अपने इंटरव्यू को लेकर परेशान है। बॉबी कहता है कि मेरे पास कल इंटरव्यू में पहनने के कपड़े नहीं है, इस वजह से मेरा मूड खराब है। क्रेग उसको शर्ट ऑफर करता है और सारा मामला हल हो जाता है। क्रेग की इस बात से नोएल काफी खुश होती है। कुछ देर बाद क्रेग अपनी मॉम को कॉल करने जाता है कि वो एक शर्ट ले आए और देखता है कि बॉबी ऑलरेडी किसी से फोन पे बहस कर रहा है। तभी नोएल उसके पास से गुजरती है और उसको एक चिट फेंक जाती है। उस चिट में वो क्रेग के जेस्चर पे उसकी तारीफ करती है और सात बजे मिलने का कहती है। क्रेग फोन यूज करके अपने वॉइस मेल्स चेक करता है। उनमें से एक उसके साइंस टीचर का होता है और एक निया का। वो निया को कॉल बैक करता है। निया उसे स्कूल ना आने के बारे में पूछती है तो क्रेग कहता है कि वो एप्लीकेशन को लेकर परेशान था। निया भी उसे यही बताती है और साथ में कहती है कि मैं इस परेशानी से बचने के लिए थेरेपिस्ट के पास जाती हूँ। क्रेग उसको एक दवाई का नाम कहकर टाल देता है कि मैं भी यही खाता हूँ और क्योंकि वहाँ एकदम बहुत पेशेंट्स आने लग जाते हैं और निया को शक ना हो तो क्रेग फौरन से फोन काट देता है। सात बजते हैं और क्रेग नोएल से मिलने जाता है। नोएल उससे कहती है कि मुझे तुम्हारा शर्ट वाला जेस्चर काफी पसंद आया है। दोनों एक दूसरे को अपने बारे में बताते हैं। क्रेग नोएल से पूछकर उसके मुंह पे बने स्कार्स को हाथ लगाता है पर नोएल बुरा नहीं मानती। दोनों फिर ड्राइंग क्लास में चले जाते हैं। वहाँ की टीचर सबको कुछ ड्रॉ करने को कहती है मगर क्रेग को समझ नहीं आता कि वो क्या बनाए। सब उसे इनकरेज करते हैं मगर वो नहीं समझ पा रहा होता कि वो क्या बनाए।
उसकी टीचर उससे कहती है कि कोई तो चीज होगी तुम्हारे दिमाग में। तभी क्रेग को एक फ्लैशबैक आता है कि जब वो फाइव इयर्स का था तब से ही उसकी ड्राइंग अच्छी नहीं थी। वो मैनहट्टन की गलियां बनाने की कोशिश करता है पर उसे नहीं होता। तो लिन उसे कहती है कि वो कोई भी गलियां बना ले और प्रैक्टिस करे। तो वो ड्राइंग क्लास में अपने दिमाग से रैंडम गलियां बनाता है जो सबको बहुत पसंद आती है। ड्राइंग खत्म होते ही वो देखता है कि नोएल वहाँ नहीं होती और उसके लिए एक नोट छोड़ जाती है कि वेंसडे को सात बजे दोबारा मिलेंगे। क्रेग को तभी एक फोन कॉल आती है जो उसके दोस्त एरन की होती है। क्रेग उसकी आवाज सुनकर डर जाता है कि उसको ये नंबर कैसे मिला। ये सुनकर कि ये सब निया का किया धरा है, क्रेग गुस्सा हो जाता है और एरन की काफी बातें सुनकर फोन काट देता है। क्रेग वहाँ से अपनी मॉम से शर्ट लेता है और फिर बॉबी को देने जाता है। बॉबी उससे शर्ट का thank you बोलता है। क्रेग वहाँ उसकी बेटी की तस्वीर भी देखता है और उससे उसकी इंटरव्यू की तैयारी करने में मदद करता है। बॉबी बहुत कॉन्फिडेंट होता है मगर किसी वजह से अपने इंटरव्यू में फेल हो जाता है। क्रेग देखता है तो मीटिंग रूम में बॉबी अपनी वाइफ और बेटी के साथ होता है और उसकी वाइफ उस पर चिल्ला रही होती है और वहाँ से चली जाती है। बॉबी के वहाँ से जाने के बाद क्रेग अपने पेरेंट्स से मिलता है मगर उनसे मिलकर ज्यादा खुश नहीं होता। क्रेग टीवी रूम में बैठा कुछ सोच रहा होता है कि तभी वहाँ बॉबी आ जाता है और अपना गुस्सा निकालने के लिए तोड़-फोड़ करने लग जाता है। क्रेग ये देखकर थोड़ा घबरा जाता है। स्मिटी और कुछ नर्सेस उसको लेकर वहाँ से चले जाते हैं। डॉक्टर मिनर्वा क्रेग को अपने पास बुलाती हैं और उससे ये सब डिस्कस करती हैं। क्रेग कहता है कि बॉबी काफी लकी है कि उसे अपनी फीलिंग्स का इस तरह इजहार करने का मौका मिला है, क्योंकि मैं चाहूँ भी तो ये सब नहीं कर सकता। डॉक्टर मिनर्वा उससे पूछती है कि कोई तो टाइम होगा जब तुम्हें कोई टेंशन नहीं थी। क्रेग बताता है कि जब मैं एट्थ ग्रेड में था तब लाइफ बहुत टेंशन फ्री थी। मैं और एरन पूरा दिन घूमते फिरते एंजॉय करते रहते थे। डॉक्टर मिनर्वा उससे उसके पेरेंट्स का पूछती है। क्रेग बताता है कि मेरे पेरेंट्स अच्छे हैं, बस मेरे डैड गलत टाइम पे गलत बात कर जाते हैं। वो जानते हैं कि मैं यहाँ किस वजह से हूँ, लेकिन तब भी उनको स्कूल एप्लीकेशन की परवाह है। क्रेग हॉल में वॉक कर रहा होता है कि तभी बॉबी आकर उसको शर्ट वापस करता है। बॉबी आइसक्रीम खाते खाते लंच रूम में जाता है जहाँ ये लोग बैठ के खेल रहे होते हैं। क्रेग बॉबी से कहता है कि हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे के मसले को हल करने की कोशिश करनी चाहिए। क्रेग उसे समझाता है कि तुम्हारी बेटी को तुम्हारी जरूरत है तो तुम्हें बाहर जाना चाहिए। बॉबी को बुरा लगता है, इस वजह से क्रेग चुप हो जाता है। दिन गुजरता जाता है और वेंसडे आ जाता है जब नोएल और क्रेग की डेट होती है। उस दिन उसे मिलने निया आ जाती है। निया उसे बताती है कि उसका और एरन का ब्रेकअप हो गया है। क्रेग इस बात पे कोई खास रिएक्शन नहीं देता। दोनों क्रेग के रूम में जाते हैं जहां निया उसको सिड्यूस करने की कोशिश करती है। वहां पे क्रेग का रूममेट मुक्तदा आ जाता है और निया उसको देखकर डर के भाग जाती है। क्रेग उसके पीछे भागता है और उसे प्रपोज करके रोकने की कोशिश करता है, मगर वो नहीं रुकती। ये सब पीछे खड़ी नोएल भी सुन लेती है और उसका दिल टूट जाता है। वो अपने हाथ से एक कागज फेंक कर चली जाती है, जो कि क्रेग के लिए एक गिफ्ट होता है। क्रेग को अपने किए पे काफी पछतावा होता है और बॉबी की मदद से वो नोएल को प्रपोज करने का प्लान बनाता है। दोनों एक दूसरे से छत पे मिलते हैं और नोएल उसे माफ कर देती है। अपने सेशन के आखिरी दिन क्रेग डॉक्टर मिनर्वा से मिलता है और उनको बताता है कि मैं एक आर्टिस्ट बनना चाहता हूँ और उनको शुक्रिया कहता है कि उन्होंने मदद की। क्रेग और बॉबी दोनों ही क्योंकि ठीक होते हैं तो उनको वहाँ से डिस्चार्ज कर दिया जाता है। जाने से पहले क्रेग सबके लिए एक पिज्जा पार्टी अरेंज करता है और सब काफी एंजॉय करते हैं। वहाँ एरन भी आता है और अपने बिहेवियर के लिए उससे माफी मांगता है। क्रेग इजिप्शियन गाने चलाता है जिनको सुनकर मुक्तदा भी अपने कमरे से बाहर आने के लिए मजबूर हो जाता है। बॉबी और क्रेग एक दूसरे को thank you करते हैं और आइंदा मिलने का भी प्लान करते हैं। क्रेग बहुत हिम्मत करके अपने डैड को बताता है कि वो एक आर्टिस्ट बनना चाहता है और जॉर्ज उसके इस डिसीजन से राजी होता है। क्रेग घर चला जाता है और यहाँ मूवी खत्म हो जाती है। इस मूवी से हमें ये सबक मिलता है कि कभी-कभी हमारे मसले इतने बड़े नहीं होते कि हम उन पे सोच-सोच कर अपने आप को परेशान कर लें। हमारे पास जो है हमें उसका शुक्र करना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग हैं जिनकी जिंदगी हमसे ज्यादा मुश्किल होती है और वो खुश होते हैं। उम्मीद है आपको फिल्म पसंद आई होगी। Thank you for watching.